हेलो नर्सिंग पैरामेडिकल एवं फार्मेसी स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? I hope स्वस्थ होंगे। तो आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश आयुर्वेद विश्वविद्यालय cpnet 2020 तो उसकी काउंसलिंग डेट आ चुकी है। तो अब आपको बताएंगे कि फर्स्ट काउंसलिंग में कितने स्टूडेंट जाएंगे, सेकंड काउंसलिंग में कितने जाएंगे, प्लस थर्ड काउंसलिंग में कितने जाएंगे और कितनी काउंसलिंग होती हैं, प्लस अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कैसे करें और इस बार क्या-क्या बदलाव हुए हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। तो my name is Kishan kumar और आप देख रहे हैं Krishna Etawah YouTube channel. इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ रेड आइकन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही वेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इस नोटिस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर जैसा लिखा है आप लोग, संयुक्त पैरामेडिकल फार्मेसी एवं नर्सिंग प्रवेश परीक्षा cpnet 2020 प्रथम काउंसलिंग प्रवेश एवं प्रवेश संबंधित सूचना। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, अगर आपकी ओवरऑल ओवरऑल रैंक अगर 1 से लेकर 100 के बीच में है तो आपकी जो फर्स्ट काउंसलिंग होगी वो होगी 15 से, मतलब 15 तारीख, जब 15 जनवरी दिन शुक्रवार को आपकी जो फर्स्ट काउंसलिंग स्टार्ट होगी सुबह 10 बजे से लेकर 1 बजे तक, दोपहर 1 बजे तक। और जो काउंसलिंग एवं प्रवेश, मतलब जो काउंसलिंग और प्रवेश होगा वो आपका जब यानी सीट लॉक अलॉटमेंट जो आपका होगा तो वो होगा 2 बजे से प्रारंभ हो जाएगी आपकी काउंसलिंग कि आपको कौन सी सीट मिलेगी। अब सेकंड की बात करते हैं। तो सेकंड में आपको जो सेकंड ऑल ओवर रैंक जो कि 15 तारीख को उन्होंने फर्स्ट बुलाया, मतलब फर्स्ट काउंसलिंग बुलाई थी। अब जो सेकंड की बात करते हैं तो सेकंड में जो 16 तारीख को इनवाइट किया है उन्होंने 101 स्टूडेंट से लेकर 300 के जो बीच में आते हैं स्टूडेंट वो सारे जाएंगे शनिवार को प्रातः 10 बजे। टाइमिंग आप रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पर देख सकते हैं। प्लस यहाँ पर ये आपका एक ही दिन में सब कुछ होगा 16 तारीख को दिन शनिवार को 101 ऑल ओवर रैंक से लेकर 300 तक। और जो ऑल ओवर रैंक जो 17 तारीख को होगी काउंसलिंग वो होगी 301 से लेकर 600 तक, 301 से लेकर 600 तक ऑल ओवर रैंक जिनके बीच में है। तो वो दिन रविवार को भी इनकी काउंसलिंग होगी प्रातः 10 बजे से सुबह। अब ये चौथी काउंसलिंग होगी वो 601 से लेकर 1200 स्टूडेंट को उन्होंने बुलाया है और दिन सोमवार को 18 तारीख को, 18 तारीख को आप लोग 18 जनवरी को दिन सोमवार को इन्होंने इनवाइट किया है आपको रिपोर्टिंग टाइम 10 बजे, जिसकी 600 से 1 600 से एक से लेकर 1200 के बीच काउंसलिंग जो 1200 ऑल ओवर रैंक है तो वो स्टूडेंट जो कि 18 तारीख को जाएंगे। और जो केवल जैसे और जो पाँच को 19 तारीख को जैसे मंगलवार को, तो वो केवल E W S, P H, freedom fighter और ई ए के ऑल ओवर रैंक से ऑल ओवर रैंक 121 से लेकर मतलब जो सॉरी 1201 से लेकर यहाँ से 1200 तक चौथी काउंसलिंग होगी, 1201 से लेकर जिनके पास ऐसी सुविधा है अवेलेबल जैसे E W S, P H, freedom fighter और ई ए, तो वो 1201 से लेकर आप कितनी भी रैंक हो आप सब लोग चले आना। अब एस टी है, एस टी 1201 से लेकर अंतिम रैंक तक आ जाना आप लोग उनतीस उन्नीस तारीख को। तो काउंसलिंग के ये आपको कोई मैसेज नहीं आएगा, ये हम आपको बता दें, जैसा कि हम आपने बता दिया है। तो अगर आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी चाहिए तो वो वीडियो मैंने आपको बना दिया है, तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं इस वीडियो की लिंक दे दूंगा, जहां से आप लोग वहां डॉक्यूमेंट्स की वीडियो देख सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको काउंसिलिंग के लिए आपको पाँच सौ रुपये लगेंगे, जो कि आपको काउंसिलिंग सिक्योरिटी है, काउंसिलिंग सिक्योरिटी पाँच सौ रुपये है, प्लस पाँच हज़ार रुपये आपको डीडी के तौर पर लगेंगे। अगर आप डीडी बनवा लें तो अच्छी बात है, अगर डीडी नहीं बनवा लेते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये वहाँ पर कैश में जमा करने पड़ेंगे। अगर आप सीट नहीं लेते हो तो आपको पाँच हज़ार रुपये वापस कर दिए जाएंगे और जो पाँच सौ रुपये हैं वो आपके वापस नहीं होंगे। तो आप लोग समझ चुके होंगे। तो इसमें आपको जो कि इम्पोर्टेंट मैंने उसकी वीडियो बन, बनाई दी है पहले से ही, तो वीडियो वो भी आप लोग देख सकते हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्या है, तो इसका बदलाव क्या क्या है तो हम आपको बता दें। तो सबसे पहले काउंसलिंग से पहले आपको ये काम करना है। तो काउंसलिंग जैसे आपकी पंद्रह तारीख से स्टार्ट है काउंसलिंग, तो आपको तेरह से यानी आज से लेकर चौदह तारीख पाँच बजे तक आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा लेना है पहले, या मोबाइल से या सर्वर केयर से, तो वो हम आपको अभी बता देते हैं। जैसे इक्कीस से लेकर जिसकी तेईस से लेकर यहाँ पर आप लोग तेईस से लेकर पच्चीस के बीच काउंसलिंग है, तो वो इक्कीस से लेकर बाईस तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें, इक्कीस जनवरी से लेकर बाईस जनवरी तक। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और मॉपअप राउंड हैं, जैसे रिक्त सीटें खाली रह जाती हैं तो मॉपअप राउंड काउंसलिंग होती है। तो अब आपको बता दें कि हाँ, ये सब आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको इसकी जो इस पर आ जाना है सबसे पहले तो इसकी Official website पर आ जाना है। इस वेबसाइट की लिंक हम इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है कि रैंक लेटर डाउनलोड मतलब अलॉटमेंट लेटर, ये आपको डाउनलोड करवा के ले जाना है वहाँ पर। तो इस ये भी यहाँ पर टच करेंगे तो यूज़र आईडी पासवर्ड डालेंगे तो वहाँ पर लिखेगा मतलब अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड पीडीएफ, तो वहाँ पर क्लिक कर दें, आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ से आप लोग अप, अपना पंजीकरण कर सकते हैं। यहाँ से ये येलो कलर का दिख रहा है तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर काउंसलिंग, तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपनी काउंसलिंग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद आप ऑडिटोरियल रूम में आना पड़ेगा। स्थल है ऑडिटोरियल रूम, आपको पैरामेडिकल कॉलेज जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको जाना है तो जाना कहाँ पर है, वो ऑडिटोरियल रूम जो कि हॉस्पिटल के चौथे नंबर गेट की सीधे आपको जाना है 500 मीटर दूरी पर ऑडिटोरियल रूम है, वहाँ पर आपकी काउंसलिंग होगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि प्रथम काउंसलिंग की मैंने बता दी। अगर जैसे इस वीडियो में मैं कोई जानकारी छूट गई है तो आप प्लीज़ कमेंट करके कमेंट करें, तो हम आपको आज ही जानकारी इस न्यू वीडियो में बता देंगे। तो आज के लिए ये वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे कि उन्हें भी पता लगे काउंसलिंग कब से स्टार्ट। तो thanks for watching, please subscribe my YouTube channel, thank you.